Hello everyone, welcome back to Rukmani Devi's kitchen. कैसे हो आप सब? आज हम बहुत अच्छी रेसिपी लेकर आया है, जिसके लिए हमने बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डाला है, बारीक कटा हुआ येलो शिमला मिर्च डाला है, बारीक कटा हुआ हरा शिमला मिर्च डाला है, बारीक कटा हुआ हरा मिर्ची भी डाला है और BOILED CORN डाला है थोड़ा सा। तो जितना चीज़ ऐड कर रही है ना आप, सबका क्वांटिटी सेम रखें। और फिर हम इसमें बारीक काट के हमने पनीर लिया है, कॉटेज चीज़ वो डालेगी। फिर हम इसमें डाला है पिज़्ज़ा सीजनिंग, तो ए पिज़्ज़ा सीजनिंग हम हाफ टी स्पून इसमें डालेगी, एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेगी चाट मसाला, और ए मसाला मार्केट में मिलती है ना तो वो इसमें हाफ टी स्पून डालेगी। जितना भी चीज़ें दिखा रही हैं वो सब डालना ज़रूरी है। ए मस्टर्ड सॉस है, मस्टर्ड सॉस भी मार्केट में इजीली मिलता है, वो हम इसमें हाफ टी स्पून डालेगी। फिर ये पिज़्ज़ा टॉपिंग है वो हाफ टी स्पून डालेगी। फिर हाफ टी स्पून हम इसमें डालेगी टमाटो केचप और हाफ टी स्पून हम डालेगा इसमें मेयोनेज़ और हाफ टी स्पून हम इसमें डालेगा काला मिर्ची और हम नमक डाल देगा टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो नमक आप थोड़ा देख के डालें क्योंकि जितने SAUCES हमने डाली है ना हर किसी में नमक होती है। ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी, हम बता रही है। सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेगी, सारे चीज़ों का क्वांटिटी सेम रखी। इधर हम लिया है सैंडविच वाली ब्रेड, तो आप रेगुलर ब्रेड भी ले सकती है या फिर आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकती है। और उसके बाद आम ए सैंडविच ब्रेड पे अच्छे से बटर अप्लाई करेगा। नॉर्मल बटर रूम टेम्परेचर वाली बटर लगानी है आपको, अच्छे से लगा देगी बटर। बटर लगाने में थोड़ा सा आ, कम नहीं लगानी है, अच्छे से लगानी है। फिर आम इधर GREEN चटनी बनाया है। GREEN चटनी धनिया का जो होती है ना वो वाला चटनी है ये। तो चटनी बनाने के लिए धनिया लेनी है, थोड़ी पुदीना लेना है, थोड़ा हरा मिर्ची, थोड़ा सा नींबू का रस, थोड़ा सा जीरा और फिर गार्लिक क्लोव्स डाल के इसको थोड़ा पानी डाल के पीस लेनी है। तो आपका अमेजिंग चटनी सैंडविच वाला तैयार हो जाएगी। फिर एक सैंडविच ब्रेड पे चटनी लगानी है, दूसरे सैंडविच ब्रेड पे टमाटो केचप लगानी है या टमाटो सॉस। फिर आम जो जो टॉपिंग बनाया है ना, जो ये बनाया हम स्टफिंग, वो एक सैंडविच ब्रेड के ऊपर डालेगी और उसको कवर कर देगी। आप ऐसे बना सकती है। दूसरा तरीका जो हमको बहुत पसंद है, ऐसे एक टॉपिंग डालने के बाद मोज़रेला चीज़ अच्छे से स्प्रेड करेगी। फिर जो पिज़्ज़ा सीजनिंग दिखाया था वो डालेगी। तो बेसिकली आप इसको टू टाइप से बना सकता है, एक तो विदाउट चीज़ और एक विद चीज़। विद चीज़ जैसा हम आपको दिखाती है, फिर इसको कवर कर देगी। फिर क्या करेगी, एक नॉर्मल पैन ले ले या नॉर्मल तवा ले ले या आ, ऐसा जैसा हम लेती है ऐसा ले ले। आपके घर में जैसा भी तवा है आप ऐसा ले ले और उस पर अच्छे से बटर डालेगी और फिर जो सैंडविच हम तैयार किए ना वो उस पर रख देगी। और flame will be low this time, flame low ही रखनी है, नहीं तो आपका चीज़ मेल्ट नहीं होगी। अगर आप बिना चीज़ के बना रही है तो भी फ्लेम आपको लो रखनी है। फिर ऊपर वाला जो सैंडविच ब्रेड है ना उस पर अच्छे से आपको बटर लगानी है, तो बहुत अच्छी क्रिस्पी ब्रेड बन के तैयार होगी आपकी। ये सैंडविच बॉम्बे, बॉम्बे स्ट्रीट पे एक सैंडविच मिलती है, OVERLOADED SANDWICH उसको बोली जाती है। ये वो सैंडविच का रेसिपी हम सीधा बॉम्बे से आपके लिए लाया है।
तो फिर क्या करेगी, अपर वाला जो पार्ट है ना जब टर्न की थी उस पर हम GREEN वाला सॉस लगा देगी, GREEN वाला चटनी, फिर थोड़ा सा टमाटो केचप भी लगा देगी और फ्लेम आपको लो ही रखना है, फ्लेम हाई नहीं करना है। फिर उसके बाद जो टॉपिंग हमारा तैयार है ना, ये स्टफिंग, वो अच्छे से डालेगी। फिर इसमें हम डालेंगे ग्रेटेड कॉटेज चीज़, यानी कि ग्रेटेड पनीर, तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगी। फिर एक और ब्रेड पे हम टमाटो केचप, GREEN वाला चटनी और बटर लगा के तैयार की थी, वो उसके ऊपर हमें स्टिक कर देगा, चिपका देगा और फ्लेम लो ही रखना है जी। फिर ऊपर वाला जो पार्ट देखती है ना आप, इस पर हम बटर अच्छे से लगा देगी और फिर इसको टर्न करेगी ऐसे। ये सैंडविच आपने आज तक नहीं खाई होगी, हम गारंटी लेती है, इतना टेस्टी सैंडविच ये बन के तैयार होती है। अभी इसको अलट पलट के दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक हम इसको पका लेगी। आप नॉर्मल तवा पर बना सकती है इसको, बहुत टेस्टी बनेगी ये। तो ये देखिए हमारा ब्रेड तैयार है। ये ब्रेड का रेसिपी देखने के लिए वीडियो को पूरा देखना ज़रूरी होती है। हमारा वीडियो आपको कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में लिख के हमको ज़रूर बतानी। ओवरलोडेड सैंडविच का रेसिपी हम सीधा बॉम्बे से आपके लिए लाया है, तो हमको ज़रूर बतानी कि कैसा आपको ये रेसिपी लगा है। अभी हम आपको ये सैंडविच काट के दिखाती है कि ये कैसी बनी है। ट्रायंगल में कट कर सकती है आप, या फिर ऐसे जैसे हम आपको दिखाती है। ये टोटली अप टू you है कि आपको कैसे इसको खानी है। एकदम गर्म गर्म ओवरलोडेड BOMBAY STREET FOOD बनकर तैयार है। मुंबई स्पेशल सैंडविच का रेसिपी हम लाया है आपके लिए। इसका टेस्ट आपने आज तक नहीं खाया होगा, ये इतना अमेजिंग है। ए देखो, अभी देखो मैजिक, ए देखो, ये जो स्टफिंग आप देख रही है ना, इसका स्वाद मुंह में जो ब्लास्ट होती है ना खाने के टाइम पे, सारे सॉसेज जो पंच देंगे ना आपको, आप नहीं भूलेगी कभी भी, हम बता रहे हैं आपको। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर आप ट्राई करना। तो इस तरीके से आप ओवरलोडेड मुंबई स्ट्रीट फूड वाला सैंडविच अपने घर में बहुत अच्छे से बना सकती है। इसको बनाना बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है। हम जो प्रोसेस आपको बताई है बस आपको वही फॉलो करनी है, फिर उसके बाद आपको बहुत अच्छी रिजल्ट मिलेगी। Thank you.